तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्लोरा गीला अगरबत्ती में जान डाल देने वाली Halmadi Powder और हलमटी पेस्ट के बारे में। इनके बिना फ्लोरा अगरबत्ती बनाना नामुमकिन सा है, गीला अगरबत्ती बनाना नामुमकिन सा है। तो जानेंगे इसके पाउडर्स और इसके पेस्ट के बारे में, जो कि Halmadi Powder और हलमटी पेस्ट है। तो हेलो गाइस, मैं हूं Manish और कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। टॉपिक में बात करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं जो कि आपके लिए काफी हेल्पफुल हो सकती है। तो बात करते हैं हम अपने टॉपिक के ऊपर। तो ये है हमारे पास फ्लोरा अगरबत्ती, फ्लोरा गीला अगरबत्ती, मसाला अगरबत्ती, जो भी आप कहना चाहें। तो ये है हमारे पास मसाला अगरबत्ती और इनका जो धड़कन है वो है Halmadi Powder और हलमटी पेस्ट। इसके बिना फ्लोरा अगरबत्ती प्रीमियम क्वालिटी की बनना नामुमकिन सा है और ये जो है ये इनकी धड़कन है। तो ऐसी क्या खास बात है कि Halmadi Powder और हलमटी पेस्ट के बिना फ्लोरा अगरबत्ती बनाना, गीला अगरबत्ती बनाना काफ़ी नामुमकिन सा है। और ये जो पाउडर को इतना अच्छा क्यों माना जाता है इतनी, और जो है ये पाउडर्स को काफ़ी लंबे समय से, मतलब काफ़ी पुराने टाइम से फ्लोरा अगरबत्ती, मसाला अगरबत्ती बनाने के लिए यूज़ किया जा ही रहा है और अभी भी इसका लगातार यूज़ किया जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल एक नए दौर पर ये हमारा पेस्ट जो है चालू हुआ है, जो कि इसी का एक फॉर्म है हलमटी पेस्ट। तो सबसे पहले बात करते हैं हम पाउडर्स के बारे में। दरअसल ये है हमारा Halmadi Powder, जैसा कि आपको दिखने में देख रहा होगा कि ये लाइट ग्रे कलर में है, जैसा कि थोड़ा सा धुंधला कलर जिसको बोल सकते हैं, तो उस कैटेगरी की ये कलर है। और ये पाउडर्स अपने आप में एक बहुत अच्छी सुगंधित पाउडर है। और इनका जो हम प्रारूप समझे तो ये एक पेड़ से निकाले जाने वाली पाउडर है, मतलब पेड़ की छाल है, पेड़ का नाम भी हलमटी ही होता है। और इसे पाउडर के फॉर्म में बनाया जाता है। बनाने के बाद इसे अलग अलग तरीकों से आयुर्वेदिक आयुर्वेदिक चारियों में भी इसका काफ़ी यूज़ किया जाता है, मतलब जड़ी बूटियों से लेके और जो औषधिज बनती हैं उसमें भी Halmadi Powder का काफ़ी हद तक जो है यूज़ किया जाता है। तो ये इस तरीके से दिखने वाली पाउडर्स हैं। जैसा कि मैंने फ्लोरा अगरबत्ती का जो फार्मूलेशन मैं आपको बताया था, तो इसमें सबसे ज़्यादा रोल जो है Halmadi Powder का ही होता है। उसके साथ साथ पेस्ट बनाने के लिए मैंने पेस्ट का भी जिक्र उसमें किया हुआ था। तो इस तरीके से जो है ये होता है Halmadi Powder. और जो है उसके बाद ये हमारा होता है पेस्ट। पेस्ट पाउडर का एक बेसिक नेचर है जो कि इसी को किसी प्रकार से और अन्य चीज़ें को विकसित करके इसे पेस्ट के रूप में बनाया जाता है। सो, जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा कि ये है थोड़ा सा ब्लैक कलर में आपको दिख रहा होगा और थोड़ा सा चिपचिपापन है, मतलब ऑयलीपन है इसमें।
जैसा कि आपको दिखने को मिलेगा तो मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में और लेके दिखाता हूँ। तो ये है पेस्ट और इसको दबाने से आपको पता लगेगा ये एक पेस्ट, जैसे हमारा चारकोल का जो पेस्ट होता है उसी तरीके से ये ये भी एक पेस्ट है और इसमें ऑयल की थोड़ी सी मात्रा है। इसको बनाया किस तरीके से जाता है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसा कि ये हमारा पाउडर है जो कि पेड़ के छाल से निकाली जाने वाली पाउडर का एक रूप है और पेस्ट बनाने के लिए इसमें जो एसेंशियल ऑयल है वो यूज़ किया जाता है। तो एसेंशियल ऑयल कैसे निकाला जाता है? जो पेड़ होती है, पेड़ से एक लाठ के जैसे निकलती है, जैसा कि हमारा लोभान और गूगल निकलता है, तो उसी को एसेंशियल ऑयल के रूप में उसमें से ऑयल निकाला जाता है। फिर उसका जो कुछ कंडीशंस जो होते हैं उसे पेस्ट के रूप में उसे बनाया जाता है। तो इस तरीके से जो है पेस्ट रेडी होता है और इसमें कुछ पाउडर्स की भी मात्रा मिली होती है, तो जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा। और इसमें एक अच्छी फ्रेगनेंस है। अभी मैं इसे खोल के रखा हूं तो पूरे रूम में इसकी फ्रेगनेंस फैली हुई है, रूम से बाहर भी ये फ्रेगनेंस इसका फैला हुआ है। तो आप सोच सकते हैं अगर इसमें से अगर फ्लोरा अगरबत्ती, मसाला अगरबत्ती बनाया जाए तो ये कितनी अच्छी क्वालिटी में बनेगी। और ये जो स्टिक्स मैं बनाया हुआ हूँ ये भी पेस्ट और पाउडर से मिलकर बना हुआ है, जो कि मैं फार्मूलेशन आपको दिया हुआ हूँ। अगर वो फार्मूलेशन आप नहीं देखे हैं तो जाके ज़रूर देखिए और एक अच्छी क्वालिटी की फ्लोरा मसाला अगरबत्ती आप बनाइए। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियोस में आपको Halmadi Powder और पेस्ट के बारे में जानकारियां हो चुकी है और मिलते हैं अगले किसी नए टॉपिक्स में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।